दो जुलाई को Hathras में एक बहुत बड़ा हादसा हुआ जिसमें सौ से ज़्यादा लोगों ने अपनी जान गंवा दी। एक कथित बाबा के सत्संग में लोग जुटे थे, वहाँ पर भगदड़ मच गई और उस भगदड़ के में जो है सौ से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई। जब लोगों की मौत हुई तो उनको अलग-अलग अस्पतालों में ले जाया गया। अस्पतालों की व्यवस्थाएं कैसी थी उस पर पूरा वीडियो हमने Lallantop पे किया। हमारी साथी सोनल इस समय ग्राउंड पर हैं और वहाँ पर किस तरीके की अव्यवस्था थी। जैसे ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जब अस्पतालों का दौरा करने के लिए पहुंचे तो आनन फानन में कैसे प्रशासन की ओर से लीपापोती की गई, किस तरीके से वहां पर तमाम चीज़ें रख दी गई जो उससे पहले मौजूद नहीं थी और वहां पर क्या कुछ हुआ, प्रशासन ने कैसे इस पूरे मामले पर लीपापोती की, बात करने के लिए न्यूज़ रूम में हमारे साथी अभिनव हमारे साथ मौजूद हैं। अभिनव बताइए।
तो बहुत पहले गालिब लिख गए थे कि बाजीचाए अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबे रोज़ तमाशा मेरे आगे। तो कहानी ये है कि तमाशा हो रहा है जो Hathras का हादसा हुआ उस पर, और उस तमाशे की सबसे बड़ी तस्वीर ये हमारे सामने दिखाएं जरा। मुख्यमंत्री गए हुए हैं अस्पताल में जायज़ा लेने के लिए। ये सब कुछ, इसमें कोई भी चीज़ मुख्यमंत्री का जाना या उनसे हालचाल पूछना सब कुछ अच्छा है, लेकिन ये जो फलों की टोकरी रखी हुई है ये बताता है कि कैसे प्रशासन अपनी कालिख छुपाने के लिए जो है लीपापोती कर रही है। कल तक जब मरीज अस्पताल में भटक रहे थे तब एम्बुलेंस नहीं थी, लोगों को टेम्पो ट्रेलर में ला, ले, लाद कर ले जाया गया अस्पताल, ऑक्सीजन नहीं थी, तब जो है डॉक्टर नहीं मिल रहे थे। आज जो है ये ये फलों की टोकरी के ये जो अधिकारी कर रहे हैं, क्या इनके फूफा की बारात वहाँ सजी हुई है जो ये अधिकारी ये फलों की टोकरी चुनरी वाली सगाई वाली ले जाके रख दी है? ये तो एक तरीके से मजाक उड़ाना हो गया ना इस हादसे का, इतने लोगों की जान गई है। मैं आपको इस, इस अस्पताल के, ये जो अस्पताल है Hathras का ज़िला अस्पताल है, सोनल यहाँ पे गई थी रिपोर्ट करने, मैं उसके उसके हिस्से दिखाता हूँ और फिर पता नहीं प्रधान मुख्यमंत्री को ये तस्वीर दिखी कि नहीं दिखी और उन्होंने बाद में अधिकारियों से पूछा कि नहीं पूछा, लेकिन सारी दुनिया को दिखी और सब ये पूछ रहे हैं कि इस तरीके का तमाशा जो होता है तो अधिकारियों की जिम्मेदारी क्यों नहीं तय होती है। जब अधिकारियों से पूछा जाना चाहिए कि भाई ये हुआ कैसे, तब ये फलों की टोकरी सजा करके इस तरीके का व्यवहार कर रहे हैं।
फास्ट एक्शन की बात की जा रही है, उस फास्ट एक्शन का
देखिए ये वही अस्पताल है,
चूँकि कल मुख्यमंत्री आने वाले हैं, तमाम बड़े अधिकारी आने वाले हैं, तो रातों रात अस्पताल चमकाने का काम भी जारी है। झाड़ू लग रहा है, पोछा लग रहा है और चाक चौबंद अब व्यवस्था की जा रही है। हालांकि जब आप इस अस्पताल के पीछे वाले हिस्से में जाएंगे जहां पर मॉर्चुरी है, तो खुले में बर्फ़ की सिल्लियों पर लोगों के शवों को रखा गया है, क्योंकि उस हिसाब से यहाँ व्यवस्था है नहीं। लगा हुआ था
नहीं, अभी लगा था, जैसे मरीज आने लगे तुरंत लगाया था।
जब आग लगेगी तब कुआं खोदेंगे, तब एसी लगेगा।
ये एसी आपको दिख रहा था, एसी एसी कल कल साफ करके धुला गया है। ये अस्पताल में भी मैं बोर्ड देख रहा था, इसमें मुख्यमंत्री चंद्रभानु गुप्ता की नेम प्लेट लगी, नेम लिखा हुआ है शायद उद्घाटन या जो भी किया हो। यहाँ की व्यवस्थाएं जो है गुप्त वंश के समय की रही होंगी, उस तरीके की व्यवस्था कर रखी थी। जब गुप्त काल चल रहा था तब ये देखिए रात के समय इस तरीके से अस्पताल में लीपापोती चल रही थी। जब ये पता चल गया कि मुख्यमंत्री आने वाले हैं तो साफ सफाई चल रही थी। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ आगे इस तरीके से यहाँ पे लगा करके ये साफ एसी साफ कर रहे हैं। लोगों को जब आप देख रहे हो, आप हकीकत को मुख्यमंत्री को देखने दो ना। ये कौन सा तरीका है कि ये जो जो भी सीएमओ हैं वहाँ के या जो भी अधिकारी हैं, मैं जब मोरबी में था, मोरबी में जब पुल हादसा हुआ तो मोरबी में भी हमने यही चीज़ देखी कि प्रधानमंत्री को जाना था, उससे पहले रंगाई पुताई शुरू हो गई। गनीमत है कि यहाँ रंगाई पुताई नहीं हुई। लेकिन आप इस व्यवस्था को दुरुस्त रखिए ना, आप अपने अस्पतालों को तैयार रखिए कि भाई जब आम आदमी की ज़िंदगी हादसों के हवाले ही है तो अस्पतालों को भी तैयार रखिए, और ना हादसा हो तब भी आम आदमी जब जाता होगा इलाज कराने, उसके लिए तो अस्पताल तैयार रहेंगे। सिर्फ जो है जिला अस्पताल को मेडिकल कॉलेज बना देने से, नाम धर देने से कि हमारे यूपी में इतने जिला अस्पताल हो गए, मेडिकल कॉलेज हो गए, उससे आपकी स्वास्थ्य व्यवस्था नहीं सुधरेगी। कल सब कुछ सामने था, एक सौ सौ से ज़्यादा लोग को, लोगों की जान गई, उसमें लापरवाही, भाई भीड़ में लोग कुचले, पहली लापरवाही प्रशासन की कितनी पब्लिक गैदर हुई, उसको रोकने का उसको बंदोबस्त क्यों नहीं किया गया, उतनी भीड़ क्यों आने दी गई। वहाँ के बाद जब अस्पताल जाना था तो अस्पताल में इलाज नहीं मिल रहा था लोगों को, वो जो पिकअप वैन होती हैं उनमें लोगों की लाशें भर के लाई गई। हमने देखा है इसी Hathras में कंधे पर लग करके लोग आ रहे थे। जो अधिकारी हैं इनकी कोई मुख्यमंत्री ने दौरा किया, मुख्यमंत्री वहाँ से चले गए, उसके बाद क्या किसी की जिम्मेदारी तय होगी, जांच रिपोर्ट आएगी। मैं बता रहा हूँ, वहाँ के एडीजी हैं अनुपमा अनुपमा कुलश्रेष्ठ आगरा जोन की, शलभ माथुर हैं आईजी हैं, आशी चैत्री वी जो कमिश्नर मंडला आयुक्त हैं अलीगढ़ मंडल की, आशीष कुमार हैं जो डीएम हैं Hathras के, निपुण अग्रवाल एसपी हैं Hathras के। ये जो पांच लोग हैं या फिर जो और भी तमाम अधिकारी हैं, क्या इन लोगों की कोई जिम्मेदारी तय होगी? इन लोगों से पूछा जाएगा कि भाई आपके लेवल पे क्या गड़बड़ियाँ हुई, एसआईटी आएगी, जांच बनेगी, रिपोर्ट बनेगी। 2008 में मेहरानगढ़ के किले में राजस्थान में भगदड़ हुई थी, 216 लोग मारे गए थे। तब से तब खूब जांच रिपोर्ट बनी, कमेटी बनी, बड़ा उग्र प्रदर्शन और बड़ा ये था कि सरकार कुछ करेगी, आज तक उसकी रिपोर्ट नहीं सामने आई। 2013 में कुंभ के दौरान जब भगदड़ मची थी स्टेशन पे इलाहाबाद में, तब बयालीस लोग मरे थे। आज तक उस जांच रिपोर्ट का क्या हुआ? जांच रिपोर्ट लेकर करेगा क्या आदमी? जो लाशें हैं, जो चेहरा है, वो क्या है? वो सिर्फ संख्या मात्र है। अभी आज हम आप बात कर रहे हैं, चार दिन बाद सब भूल जाएंगे, कोई नहीं पूछेगा। बाबा पर जिन जिनको लेकर के कहा जा रहा है कि इन पे एफ आई आर होनी चाहिए, क्यों नहीं हो रही? किस दबाव में नहीं हो रही? वोट बैंक की राजनीति है भाई। लोग सवाल तो उठाएंगे ना कि किस किस दबाव में, जब अगर कोई घटना होती है और उस घटना से जुड़ा कोई व्यक्ति होता है तो उस पर एफ आई आर तो एटलीस्ट होगी। सेवादारों पर मुकदमा हो रहा है। अब आप कहोगे कि बाबा चले गए थे, बाबा ये हो गए थे, भाई भीड़ तो वही बुलाए, भीड़ तो उन्हीं की वजह से आई थी।
कहीं किसी की कोई ज़िम्मेदारी तय होगी, एफआईआर तक में नाम, भाई जांच होगी, विवेचना होगी, आप नाम तक नहीं डाल रहे हो, क्यों? क्योंकि एक जातिगत कॉम्बिनेशन बनेगा, उस जाति के लोगों ने आपको वोट नहीं दिया, आपको डर है कि जो है और वोट ना चले जाएं, विपक्ष में कोई नहीं बोलेगा, कोई बोलेगा नहीं बोलेगा, सबको तो वोट चाहिए। भाई बाबा जितने भी होते हैं ये सब आप, हमने देखा है ना राम रहीम को पेरोल और फरलो मिलती है, ये एक वोट बैंक के हिस्से होते हैं, इस वजह से आम आदमी क्या, आम आदमी मर गया। और आपको मैं बहुत ईमानदारी से बताऊं कि जो अस्पताल में भर्ती हैं आप उनसे भी पूछेंगे तो बाबा को भगवान का अवतार ही बताएंगे।
जी जी, अभी हमने कुछ ऐसे वीडियो भी देखे जिसमें अभी भी वो कह रहे हैं कृष्ण भगवान के अवतार।
श्रद्धा के अंधश्रद्धा में बदलने और उससे हादसे को जन्म देने और उससे 116, 122, 20 लोगों की मरने का ये इससे बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता। ये टोटली प्रशासन का फेलियर है और प्रशासन की जिम्मेदारी तय होनी चाहिए, नहीं कि छोटे विकेट गिरा दिए जाएंगे, छोटे नाम जो होंगे उनको सस्पेंड कर दोगे, उनको हटा दोगे, या ज़्यादा से ज़्यादा आप ट्रांसफ़र पोस्टिंग कर दोगे। भाई इनसे हिसाब लेना चाहिए कि आपके रहते हुए जब आपको आपने ये परमिशन दिया है तो क्या आपने वो व्यवस्था तय की थी? आप कह देंगे कि नहीं ये तो रुक नहीं सकता। क्यों नहीं रुक सकता? दुनिया में भाई प्रधानमंत्री की रैली होती है, मुख्यमंत्री की रैली होती है, विपक्ष के बड़े नेताओं की रैली होती है, हज़ारों की संख्या में भीड़ आती है। आज तक तो हमने नहीं सुना किसी रैली में भगदड़ हो गई। क्यों? वहाँ पे एक प्रॉपर तरीके से बनाया जाता है, एएसएल होता है वहाँ पे, जो एडवांस सिक्योरिटी लाइजनिंग होती है वो प्रॉपर की जाती है। यहाँ पे इन सब जब इस तरीके की भीड़ आ रही है कहीं पे, और आप जानते हैं कि जब ये इस तरीके का भीड़ बहुत बहुत खतरनाक होती है। मुझे याद है एक वाकया, मैं 2013 में जब अमावस्या, मैं वहीं का रहने वाला हूँ प्रयाग का, कुंभ मेला चल रहा था, वहाँ पे जब इकट्ठा भीड़ थी और फिर आपस में दो अखाड़ों के बीच कुछ विवाद हुआ तो फिर दोनों तरफ से शक्ति प्रदर्शन हो रहा था, तो तब तो बहुत छोटी उम्र थी, लेकिन जी डर रहा था कि अगर एक, एक व्यक्ति को धक्का लग गया या खरोंच लग गई तो भगदड़ मचेगी और लोगों की जान चली जाएगी। स्टैम्पेड यही होता है। आपको जब पता है कि भाई भीड़ की स्थिति में इस तरीके के हादसे, और ये तो मैंने दो उदाहरण दिए मेहरानगढ़ और इलाहाबाद का, दर्जनों उदाहरण है आज तक आप बताइए। भीड़ का जो भगदड़ होती है उसकी सिर्फ लात होती है, उसका कोई चेहरा नहीं होता, कभी कोई जिम्मेदार नहीं ठहराया जाता। इन सब की जिम्मेदारी तय होनी चाहिए। मुख्यमंत्री को खुद पूछना चाहिए कि वो फल की टोकरी किसने रखवाई थी, कल जब ऑक्सीजन नहीं मिल रहा था लोगों को तो क्यों नहीं मिल रहा था, जब यहाँ अस्पताल में लोग आ रहे थे तो एम्बुलेंस क्यों नहीं मिली, खुद पूछना चाहिए। और मुख्यमंत्री से भी ये सवाल है कि क्यों नहीं मिली। आपके आप, आप पूरा प्रशासन देख रहे हैं, आपके, आपको पूरा प्रशासन रिपोर्ट करता है। आप जब उनसे सवाल जवाब करेंगे तब जा कर के होगा। अब जांच बनेगी, कमेटी बनेगी, रिपोर्ट आएगी, रिपोर्ट भी आएगी तो देख लिया जाएगा। ये नियति हो गई एक तरीके से।
जिस एसडीएम ने परमिशन दी थी उनका भी एक लेटर सुबह सुबह आया था, उन्होंने क्या कह के पल्ला झाड़ लिया?
एसडीएम ने कहा कि भाई ऊंचा हो गया, ऊंचाई पे था, फिर नीचे खेत की तरफ भागे, भगदड़ हो गई, ये हो गया, तमाम हो गया। भाई हम कह रहे हैं कि भगदड़ हो गई, सब हो गई, जिम्मेदार कौन है? इतनी भीड़ क्यों आने दी गई, बैरियर क्यों नहीं लगाए गए? सवाल ये है ना, बेसिक सवाल ये है। भाई आम आदमी की ज़िंदगी क्या सिर्फ एक संख्या मात्र है?
मौत तो सिर्फ हादसों में पहली होती है, जब कोई पहली मौत होगी तो फलाना ही एक व्यक्ति की मौत, बाकी सिर्फ खबर यही होती है मृतकों की संख्या बढ़कर फलाना हुई। तो क्या संख्या मात्र है? ये सरकार, सिस्टम, अधिकारी सब बैठ कर कर सोचें, शायद उनको कुछ इस पे ज्ञान आए, कुछ इल्म आए।
तो अस्पतालों की तस्वीर तो रातों रात बदल दी गई, लेकिन सिस्टम वही चार दिन बाद हो जाने वाला है, वही व्यवस्था फिर से हो जाएगी। एक बार मुख्यमंत्री का दौरा हो गया, उसके बाद चीज़ें वैसे की वैसे ही रह जाएंगी। इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कैमरे के पीछे मेरे साथी Honey है, मेरा नाम विकास वर्मा है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।